नब्बे प्रतिशत लोग जान नहीं पाए Danish Ali का सच खाते हिंदुस्तान की है, लेकिन भारत माता की जय बोलने पर तकलीफ होती है। दूध के धुले नहीं है Danish Ali, असल बात तो अब सामने आ गई। बिधूड़ी तो मोहरा बन गए, दानिश जो चाहते थे वही गलती कर गए। Danish Ali की गलती कैमरा क्यों नहीं कर पाया कैद, पीएम पर कह रहे थे हल्की बात, ऐसे ही नहीं सीमा लांग गए थे Ramesh Bidhuri. कहते हैं कि आप जो देखते हैं आपको लगता है वही सच है। कई बार आपकी आंखें जो नहीं देख पाती असल में सच्चाई उसमें छिपी होती है, और यहां भी यही हुआ। Ramesh Bidhuri को अगर आप भी गुनहगार मानते हैं तो ये रिपोर्ट पूरी जरूर देखिएगा। आपकी आंखें कैसे तृष्णा में फंसकर धोखा खा गई आपको तब समझ में आएगा। सांसद Ramesh Bidhuri ने तो गलत किया, बिल्कुल गलत किया। संसद में किसी भी अमर्यादित भाषा की कोई जगह नहीं है। bjp ने भी इसका समर्थन नहीं किया है। हमारे देश के सांसद हमारे समाज के लिए एक प्रतीक होते हैं, लेकिन जब सांसद ही ऐसी भाषा का इस्तेमाल करेगा तो भला हम किससे अच्छे आचरण की उम्मीद करेंगे। bjp ने भी Ramesh Bidhuri का समर्थन नहीं किया और अपने ही सांसद बिधूड़ी के खिलाफ कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया है। लेकिन हर घटना के दो पहलू होते हैं, एक अच्छा। आपने वो तो जरूर सुना होगा कि ताली कभी एक हाथ से नहीं बजती। आपने वो तो देख लिया जो, लेकिन उससे पहले विद ड्यू रिस्पेक्ट कुछ सवाल करना चाहते हैं हम आपसे, और हम चाहते हैं कि आप सब लोग अपना जवाब हमें जरूर बताइएगा। क्या भारत माता की जय बोलना, क्या भारत माता की जय बोलने पर किसी एमएलसी का कॉलर पकड़ा जा सकता है? अब आपको एक बात बहुत ध्यान से समझना चाहिए। संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही के कुछ नियम होते हैं। ये नियम क्या कहते हैं?
कैसे Danish Ali ने Ramesh Bidhuri को उकसाया था। Nishikant Dubey ने लोग इसलिए उन्होंने इसकी जांच की भी मांग की है। अब आप खुद कमेंट बॉक्स, क्योंकि वो एक विशेष कौम।